Dear students, me Doctor Atul Garg, Associate Professor, Government Bangur College, Didwana. Today we will discuss differential calculus first C, means radius of curvature जो हम पढ़ रहे थे और नैज समीकरण के लिए हमने रेडियस ऑफ Curvature निकाला था। और रेडियस ऑफ Curvature जिसको रो से लिखते हैं अपन, वो नैज समीकरण में आया था D S by D psi, rho is equal to D S by D psi. आज उसके आगे चलते हैं। कार्तिक समीकरण में, कार्तिक निर्देशांकों में कोई समीकरण दे रखी है, एक्स वाई में कोई समीकरण दे रखी है कार्टेशियन इक्वेशन, तो उसके लिए रो वक्रता त्रिज्या रेडियस ऑफ Curvature कितना होगा ये कैलकुलेट कर रहे हैं। और जो रो का मान है उसे अपने को याद रखना होगा, जिससे सारे क्वेश्चंस जिसमें वक्रता त्रिज्या या वक्रता ज्ञात करवाई जाएगी वो इसी फॉर्मूले से अपन ज्ञात करेंगे। तो <clears throat> पढ़ते हैं कार्टेशियन इक्वेशन के केस में रेडियस ऑफ Curvature क्या होता है। Let equation of the curve y is equal b y is equal to f x, अपने को एक कर्व दे रखा है। Then we know that d y by d x तो होता है tan psi, differentiating differentiating with respect to s. अगर एस के रेस्पेक्ट में इसे डिफ्रेंशिएट करें tan psi is equal to d y by d x को, तो सेक स्क्वायर साई इसको डिफ्रेंशिएट कर रहे हैं अपन, तो टेन साई का तो सेक स्क्वायर साई, और साई को एस के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट किया तो d psi by d s, right side में आ गया d two y by d x square और d s by d s, s के रेस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट अपन ने इसे किया है। तो लेफ्ट हैंड साइड में तो साई था तो d psi by d s आ गया, राइट साइड में एक्स है तो d s by d x by d s आ गया। Therefore d s by d psi, इससे निकाला अपन ने d s by d psi, तो वो हो गया राइट साइड में लेके d s by d psi, तो ये आ गया sec square psi d s by d x over d two y by d x square. इसको ठीक तरह से लिख लिया बस, तो d s by d psi का मान आ गया, क्योंकि d s by d psi वक्रता त्रिज्या कहलाती है नैज समीकरण की स्थिति में। तो सेक स्क्वायर साई हो गया one plus tan square psi, ऊपर d s by d x है और नीचे d two y by d x square as it is बना हुआ है। तो d s by d x, लेकिन हम d s by d x radius इससे पहले वाली फर्स्ट ए में अपन ने देखा था, जो Derivative of length of an arc पढ़ा था, उसमें D S by D x और D S by D Y निकाला था अपन ने। तो D S by D x अपन जानते हैं one plus d y by d x का होल स्क्वायर होता है, क्योंकि इस केस में अगर ये पॉइंट पी ले लें, ये पॉइंट क्यू ले लें, इस जो फिगर दे रखा है इसमें देखें तो ये डी एक्स है, ये डी वाई है, ये डी एस है और ये एंगल अल्फ़ा है। तो d x by d s cos alpha था और d y by d s sine alpha था। तो d s by d x हो गया, इसको रिवर्स कर दिया अपन ने तो सेक स्क्वायर अल्फ़ा का अंडर रूट बन गया, one plus tan square alpha बन गया। तो d s by d x अपने को मालूम है, अपन ने देखा था लास्ट चैप्टर में, तो d s by d x था one plus d y by d x का होल स्क्वायर। तो यहाँ पर जो d s by d x आ रहा है इसकी वैल्यू अपने को लिखनी है, तो ये आ गया d s by d x हो गया वन प्लस ये one plus tan square psi है तो tan square psi d y by d x है तो one plus d y by d x आ गया है तो, और d s by d x आ गया under the root one plus d y by d x का होल स्क्वायर। तो ये one plus d y by d x के होल स्क्वायर की पावर तीन बटे दो हो गई बटे d two y by d x square आ गया। दोबारा समझ लो इसे, d s by d x हो गया one under the root one plus d y by d x का होल स्क्वायर, और इससे पहला bracket one plus tan square psi है और टेन साई का मान d y by d x है, तो पहले वाला ब्रैकेट बन गया one plus d y by d x का होल स्क्वायर। तो कुल one plus d y by d x के होल स्क्वायर की पावर एक प्लस आधा तीन बटे दो बन गई और नीचे d two y by d x square है ही। और चूंकि नैज समीकरण में हमने देखा था d s by d psi वक्रता त्रिज्या होती है, रो होती है, तो रो चूंकि d s by d psi होती है तो कार्टेशियन के केस में जब कर्व का इक्वेशन कार्टेशियन इक्वेशन दे रखा हो उस केस में ये हो जाएगा one plus d y by d x का whole square over d two y by d y by d x के होल स्क्वायर की पावर तीन बटे दो बटे d two y by d x square. D y by d x को वाई वन से लिख दिया गया है, d two y by d x square को वाई टू से लिख दिया गया है, आप सब जानते हो इसलिए ऐसा भी लिख सकते हैं, तो ज़्यादा अपने को नहीं लिखना पड़ेगा बार बार अपॉन करके d y by d x और अपॉन करके d two y by d x square आदि। इसमें एक नोट करने वाली बात है, tangent line perpendicular to x axis, तो d y by d x zero हो जाएगा इस केस में, तो ध्यान रखेंगे अगर एक्स एक्सिस के परपेंडिकुलर है तो फिर d y by d x को ज़ीरो ले लेंगे। अब थर्ड केस आता है, जैसे पहला अपन ने पढ़ा था नैज समीकरण, जो कर्व है उसका नया समीकरण दिया, एस आई में समीकरण दिया हो। दूसरा अपन ने पढ़ा जब कर्व का इक्वेशन कार्टेशियन इक्वेशन दिया हो, एक्स वाई में दिया हुआ हो। और थर्ड पढ़ते हैं अपन पैरामीट्रिक इक्वेशन जब प्राचलिक समीकरण दिया हुआ हो कर्व का, एक्स बी टी में दिया हुआ हो और वाई बी टी में दिया गया हो। तो let equation of the curve is given as x is equal to some function of t f one t और y is equal to another function of t f two t. तो d y by d x अपन जानते हैं d y by d t over d x by d t होता है, means f dash t f two dash t upon f one dash t, मतलब y dash upon x dash होगा। तो अपन इससे आराम से d y by d x calculate कर लेंगे। और जो अपन ने अभी इक्वेशन पढ़ी है कार्टेशियन इक्वेशन, उसमें d y by d x चाहिए और d two y by d x square भी होना चाहिए। ये d two y by d x square और निकाल के इन मानों को अगर अपन उसमें रख देंगे कार्टेशियन वाले फॉर्म में वक्रता त्रिज्या का मान निकालने के लिए जो काम में लिया था अभी, तो फिर प्राचलिक समीकरण के रूप में भी रो का मान, वक्रता त्रिज्या का मान अपन निकाल लेंगे। तो d two y by d x square हो गया d by d x of d y by d x, तो d by d t of d y by d x है y dash over x dash, d t by d x लिख दिया इसे। तो ये तो नीचे वाला फलन ऊपर वाले फलन का अवकलन माइनस ऊपर वाला फलन नीचे वाले फलन का अवकलन बटे नीचे वाले फलन का वर्ग, ये तो d by d t of y dash over x dash आ गया। और d x by d t x dash था तो उसको अपन ने वन अपॉन एक्स डैश लिख दिया d t by d x को। तो ये आ गया x dash y double dash minus y dash x double dash upon x dash cube, तो d two y by d x square भी आ गया। अब इन मानों को जो कार्टेशियन का फॉर्मूला है ये रहा, ये जो कार्टेशियन वाला फॉर्मूला था इसमें पुट करेंगे तो इन मानों को putting these values of d y by d x and d two y by d x square in rho of Cartesian, value of rho in Cartesian equation, one plus d y by d x का होल स्क्वायर बटे d two y by d x square, वो पावर ऊपर तीन बटे दो और है, तो one plus y dash upon x dash का होल स्क्वायर की पावर तीन बटे दो बटे जो अभी अपन ने निकाला है d two y by d x square x dash y double dash minus y dash x double dash upon x dash cube. तो ये आ गया x dash plus y dash x dash square plus y dash square is to the power three by two, और इसमें एक्स डैश स्क्वायर तो एक्स डैश क्यूब कॉमन आएगा नीचे डिनोमिनेटर में, वो नीचे वाले एक्स डैश क्यूब से कैंसिल हो जाएगा, नीचे आ गया x dash y double dash minus y dash x double dash. तो ये रो का फॉर्मूला है जब प्राचलिक समीकरणें अपने को कर्व की दे दी। अब कुछ विशेष स्थितियां लेते हैं, तो तीनों केस में अपने को मालूम है वक्रता त्रिज्या कैसे निकालनी है।
अब विशेष स्थितियाँ रेडियस ऑफ Curvature का मान ओरिजिन पर, मूल बिंदु पर कितना होगा। If d y by d x at zero zero, मूल बिंदु पर d y by d x मान लीजिए पी है और d two y by d x square zero zero बिंदु पर क्यू है, तो रो ज़ीरो ज़ीरो वक्रता त्रिज्या मूल बिंदु पर ओरिजिन पर ज़ीरो ज़ीरो पर होगी वन प्लस पी स्क्वायर की पावर तीन बटे दो अपॉन क्यू स्क्वायर। अब इसकी वैल्यू न्यूटन्स मेथड से निकालें। If curve passes through origin and x axis is tangent line, अगर ओरिजिन से पास हो रहा है कर्व, मूल बिंदु से पास हो रहा है और एक्स एक्सिस टेंजेंट लाइन है कर्व की, मतलब ऊपर की ओर कर्व बना हुआ है और एक्स एक्सिस स्पर्श रेखा है, टेंजेंट लाइन है, then radius of curvature at origin rho is equal to limit y tends to zero x square upon two y. ये न्यूटन्स मेथड है, तो ये आपको याद भी रखना है, इससे क्वेश्चन भी अपन निकालेंगे क्योंकि इससे रो का मान सीधा आ गया limit y tends to zero x square upon two y. इसको भी प्रूव करते हैं, लेकिन ये अपने को याद भी रखना है कि न्यूटन्स मेथड से रो का मान जब एक्स टेंजेंट लाइन हो और curve passes through the origin हो तो limit y tends to zero x square upon two y rho सीधा वक्रता त्रिज्या आती है। इसका प्रूफ भी कर लेते हैं। इसका प्रूफ देखिए, when curve passes through origin and x axis is tangent at origin, x axis स्पर्श रेखा बन जाती है जब ओरिजिन पर, then x at x is equal to zero y is equal to zero d y by d x at zero zero is zero, तो पी ज़ीरो आ गया। पी तो ज़ीरो का, d y by d x तो ज़ीरो ज़ीरो पर ज़ीरो ही है क्योंकि एक्स एक्सिस से बनने वाला कोण ज़ीरो है, तो फिर ये d y by d x भी ज़ीरो आ गया। Now from Maclaurin's expansion y is equal to f zero plus x f dash zero plus x square बटे दो f double dash zero and so on. तो y is equal to f zero तो ज़ीरो है, एफ डैश ज़ीरो भी ज़ीरो आ गया तो ये भी ज़ीरो लिख दिया, फिर एक्स स्क्वायर बटे फैक्टोरियल दो f double dash at zero q है तो क्यू लिख दिया, तो ये हो गया two y upon x square is equal to q और टर्म्स कंटेनिंग एक्स, एक्स की टर्म्स आएंगी। अब लिमिट ले रहे हैं अपन एक्स टेंड्स टू ज़ीरो, तो taking limit x tends to zero and y tends to zero, दोनों ज़ीरो एक्स और वाई को मूल बिंदु पर ही लेना है अपने को, इसलिए एक्स ज़ीरो और वाई ज़ीरो ले, तो limit x tends to zero two y upon x square हो गया क्यू, क्योंकि एक्स की टर्म सारी ज़ीरो होंगी। But we know that rho is equal to one plus p square raise to the power three by two over q, तो वन अपॉन क्यू होता है, तो रो इज इक्वल टू हो गया, इन दोनों को अपन अगर इसको और इसको एक साथ लिखें तो रो हो गया limit x tends to zero and y tends to also zero, इसमें वाई टेंड्स टू ज़ीरो ही लिखेंगे, फिर x square over two y, x square उल्टा कर दिया उसको, क्यों वन अपॉन क्यू है इसलिए x square upon two y होगा। Similarly y axis is tangent line, इसी प्रकार अगर कर्व मूल बिंदु से गुजर रहा हो और वाई एक्सिस टेंजेंट लाइन बन रही हो तो रो का मान हो जाएगा limit x tends to zero y tends to zero y square upon two x. इसका भी उल्टा कर दिया मान अपन ने सिंपली, तो ये भी वाई अगर टेंजेंट लाइन बनती है तो इस तरह से लिख देंगे। अब पोलर फॉर्म की बात करें, इन पोलर फॉर्म अगर यही जो ओरिजिन से पास होने वाला एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस अगर टेंजेंट लाइन बन रही हो तो उस केस में वक्रता त्रिज्या रो बराबर होगी limit x tends to zero x square upon two y is equal to limit x theta tends to zero r cos theta upon r sine theta लिख दिया इसमें, तो r square over two r into one upon theta. तो limit theta tends to zero r upon two theta इसमें कट गया, एक आर कैंसिल हो गया, तो ये आ गया आर अपॉन टू थीटा। क्योंकि limit theta tends to zero में साइन थीटा थीटा होता है और कॉस थीटा वन होता है, तो r cos theta r sine theta लिख के अपन ने कॉस थीटा की जगह वन लिख दिया है लिमिटिंग केस में, और साइन थीटा की जगह थीटा लिख दिया है। तो एक्स की जगह आर कॉस थीटा लिखा था अपन ने, तो r square cos square theta, cos square theta को अपन ने वन कर दिया तो केवल आर स्क्वायर बच गया। टू है ही, y is equal to r sine theta था, तो आर साइन थीटा को थीटा लिख दिया, तो ये एज it is इसमें आ गया लिमिटिंग केस में, ये अपन ने लिमिटिंग केस रख दी। तो फिर लिमिटिंग केस में और पोलर फॉर्म में रो का मान होता है limit theta tends to zero r upon two theta, जब एक्स एक्सिस, जब एक्स एक्सिस उसमें अपना टेंजेंट लाइन था और ओरिजिन से पास हो रहा था उस केस में। Thank you.